दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं urmilesh. कई दिनों के बाद मंगलवार यानी कल भारतीय संसद के दोनों सदनों में अगर देखा जाए तो विपक्षी दलों की जो मौजूदगी है उसके होने के चलते कार्रवाई जो है सुचारू रूप से चली, वरना लगातार विपक्ष बहिष्कार कर रहा था सदन का। और कल राज्यसभा में दिग्विजय सिंह और लोकसभा में स्वयं राहुल गांधी, जो भारत जोड़ो यात्रा के बाद जब लौटे हैं तो जाहिर तौर पे उनको parliament के अंदर और बाहर भी एक नए राजनीतिक उत्साह से उनकी पार्टी के लोग पेश कर रहे हैं और जनता में भी एक उत्सुकता है कि राहुल गांधी वाकई बदल गए हैं, क्या वाकई उनमें कुछ नया जोश आया है, क्या वैचारिक दृढ़ता उनमें ज़्यादा आई है, लोगों की बातों को सुनने से क्या अनुभव जो हुआ है उसका कोई फर्क उनकी वक्तृता पर, उनके डिलिबरेशन पर, पार्लियामेंट्री इंटरवेंशन पर क्या कुछ दिखाई दे रहा है। दोस्तों, मैंने वर्षों parliament ऑफ इंडिया को कवर किया है, खासकर राज्यसभा को और लोकसभा को भी कुछ समय, लेकिन मैंने राहुल गांधी की इतनी धारदार स्पीच, मैं तथ्यों पर नहीं जा रहा हूं कि जो उन्होंने adani समूह पर, जो Hindenburg report के बाद जो एक बड़ा विवाद पैदा हुआ है, बड़े जो गंभीर मामले सामने आए हैं, मैं उनकी सत्यता को लेकर वो गलत हैं सही हैं इस पर कुछ भी नहीं कह रहा हूं। मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि राहुल गांधी ने जो कुछ उनका कंटेंट था उनकी स्पीच का, जो कुछ उन्होंने कहा वह इतने धारदार ढंग से कहते हुए मैंने किसी विषय पर पहले कभी नहीं सुना था। तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि भारत जोड़ो यात्रा के बाद जो लोग कह रहे थे कि राहुल में कुछ बदलाव जरूर नजर आएगा, वो बदलाव नजर आया। एक कॉन्फिडेंस उनमें दिखा। जब अपोजिशन के लोग उनको बीच-बीच में, सॉरी, जब ट्रेजरी बेंच की ओर से शुरू के दौर में उनको टोका-टाकी की गई तो उन्होंने बहुत कॉन्फिडेंट होकर बड़े भरोसे के साथ, बड़े आत्मविश्वास के साथ उनका सामना किया और उनको चुप भी कराया। लेकिन दिलचस्प बात यह रही कि शायद जो मनोवैज्ञानिक एक दबाव था ट्रेजरी बेंचेज पर, सरकार पर, कि भाई कई दिनों से ये विपक्ष बहिष्कार कर रहा था, इसलिए हमें राहुल गांधी जो विपक्ष के प्रमुख नेता हैं, उनकी अगर स्पीच में हम इंटरवीन करेंगे, शोर शराबे करेंगे, टोका टोकी करेंगे, तो शायद ये लोग प्रधानमंत्री के स्पीच के दौरान भी कर देंगे। तो एक मनोवैज्ञानिक दबाव के कारण मंगलवार को राहुल गांधी के स्पीच के दौरान आमतौर पे जो सत्ता पक्ष की तरफ से ज्यादा डिसरप्शन किया जाता है, वैसा कुछ नहीं किया गया। सिर्फ टोकाटाकी शुरू में हुई और जिसको राहुल गांधी ने टैकल किया। दोस्तों, मनोवैज्ञानिक जो दबाव की बात मैं इसलिए कर रहा हूं कि इतने दिनों से जो बहिष्कार हो रहा था उससे सरकार की भद्द पिट रही थी। parliament की जो प्रोसीडिंग है उसको सुचारू रूप से चलाने की जिम्मेदारी सिर्फ पीठासीन अधिकारी की नहीं होती है। राज्यसभा में वे उपराष्ट्रपति महोदय हों या लोकसभा में लोकसभा अध्यक्ष हों या अन्य पीठासीन अधिकारी हों, ये सिर्फ उनकी नहीं है बल्कि सरकार की भी है, और सरकार की बहुत ज्यादा है, जाहिर है विपक्ष की भी है। लेकिन सरकार की जिम्मेदारी इसलिए अहम है कि वो नीतियां ही केवल सरकार की नहीं फार्मुलेट करती है देश की, बल्कि हाउस में क्या होना है यह प्रपोजल भी वही पेश करती है जो मुख्य प्रपोजल होता है। तो ऐसी स्थिति में सरकार की वाकई आलोचना हो रही थी पार्लियामेंटेरियंस में और जो parliament के गंभीर ऑब्जर्वर हैं उन, उनके बीच में कि भाई इतने दिनों से parliament नहीं चल रही है, विपक्ष अगर बायकॉट कर रहा है तो JPC की डिमांड पर कर रहा है, डिमांड पर, और JPC या वो कह रहे थे कि सर्वोच्च न्यायालय के तहत कोई निगरानी में कोई कमेटी हो इस तरह की जांच करे, लेकिन JPC पर ज्यादा उनका फोकस था अपोजिशन का कि ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी बने जो Hindenburg report से उठे जो सवालात हैं Adani ग्रुप को लेकर उस पर छानबीन कराए, ये उनकी मांग थी। और मैं सिर्फ उनकी मांगों को यहां कोट कर रहा हूं, उद्धृत कर रहा हूं। तो उन्होंने ये बात जब उठाई तो सरकार निश्चित रूप से दबाव में थी, क्योंकि काफी कुछ हुआ है जब से Hindenburg report आई है। सवालात बहुत उठे हैं अखबारों में, टेलीविजन में और हर जगह पूरी दुनिया भर में, चाहे वो इशू एलआईसी का हो, चाहे वो जो नेशनलाइज्ड बैंक्स हैं उनकी स्थिति हो, उनको लेकर बहुत सारे सवालात उठे हैं। तो ऐसे में जनहित के लिहाज से, यानी जनता के हित के लिहाज से जो अपोजिशन सवाल अगर उठा रहा था तो उस पर सरकार को जवाब देना, रिस्पॉन्ड करना उसका दायित्व था अधिक और उसकी उसकी जरूरत भी थी। जब ये स्थितियां नहीं बनी तो वॉकआउट वो करते रहे लगातार।
लेकिन अंततः उन्होंने डिसाइड किया कल मंगलवार को कि वो जो प्रेसिडेंशियल I mean राष्ट्रपति का जो अभिभाषण हुआ है, प्रेसिडेंशियल स्पीच, उस पर जो धन्यवाद का प्रस्ताव है, उस धन्यवाद के प्रस्ताव पर जारी बहस में वो शामिल होंगे। और इस तरह कांग्रेस पार्टी से लेकर तृणमूल कांग्रेस और left parties, Samajwadi party, RJD सबने पार्टिसिपेट किया। लेकिन इस कहानी का एक दूसरा बहुत महत्वपूर्ण पहलू है जिसको मैं बिल्कुल छोड़ना नहीं चाहता, वो ये कि JPC के इशू पर जो इतना बड़ा बाबेला मचा, parliament कई दिन तक डिसरप्ट हुई, उसमें दो खेमे बन गए हैं, दो ब्लॉक बन गए हैं। और मंगलवार को जहां कांग्रेस और अन्य अपोजिशन पार्टीज ने पार्टिसिपेट किया प्रोसीडिंग में और बहस में भाग लिया, राहुल गांधी की स्पीच तभी संभव हुई। और आज भी राज्यसभा में खड़गे साहब, जो भारत की जो बड़ी विपक्षी पार्टी है कांग्रेस पार्टी, उसके राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, वो खड़गे साहब आज स्पीच अपनी दे रहे हैं। अभी कुछ देर पहले मैं जब निकला तो देखा उनकी स्पीच चल रही है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये दो जो ब्लॉक बने, अब एक ब्लॉक कह रहा है जो अपेक्षाकृत छोटा है, आम आदमी पार्टी, और बीआरएस जो पहले टीआरएस था, तेलंगाना राष्ट्र समिति, अब वो भारत राष्ट्र समिति के रूप में तब्दील हो गई है, और शिवसेना उद्धव ठाकरे की अगुवाई वाली, इन तीनों ने आज भी बहिष्कार किया। और वो कांग्रेस पार्टी का जो प्रस्ताव था और अन्य अपोजिशन पार्टी का कि वो मिल करके और इस सदन में आएंगे, चर्चा करेंगे और इसी मुद्दे पर वो चर्चा करेंगे। पूरे प्रेसिडेंशियल जो आ, जो स्पीच है उस पर जो धन्यवाद का प्रस्ताव है उसमें और ज़्यादा इश्यूज ना उठा करके सिर्फ इस इशू पर फोकस करेंगे। और इस पर सरकार की तरफ से जाहिर है कोई सहमति बनी होगी, लेकिन इसके बावजूद जो ये तीन पार्टियां हैं उन्होंने अपने को अलग कर लिया अपोजिशन से, और उन्होंने अपोजिशन का एक दूसरा ब्लॉक बनाकर कहा, अति क्रांतिकारी या ज़्यादा रेडिकल पोस्चर दिखाते हुए, कि वो सिर्फ और सिर्फ JPC के मुद्दे पर ही डिबेट कर सकते हैं और किसी मुद्दे पर नहीं जाएंगे। अब ये शब्दों का हेरफेर है। जब मैंने आज पूछा अपोजिशन के एक प्रमुख नेता से तो उन्होंने कहा कि हमने समझाने की कोशिश की कि अपोजिशन को यूनाइट रहना चाहिए इस मुद्दे पर, लेकिन अब दो या तीन पार्टियां अगर अलग हो गई तो हम क्या कर सकते हैं।
जब मैंने यही बात आम आदमी पार्टी के वरिष्ठ नेता और राज्यसभा में जो नेता हैं पार्टी के संजय सिंह जी से पूछा तो संजय सिंह ने कहा कि यही तय शुरू से था कि हम तब तक बहिष्कार करते रहेंगे हाउस का जब तक कि सरकार इस मुद्दे पर JPC बनाने पर सहमति नहीं होती है, और JPC के मुद्दे पर अगर सहमति नहीं बनती है तो डिबेट करने का कोई मतलब नहीं है। दूसरी बात उनका कहना था कि इसके बावजूद कि हम, हमारा ये प्रिंसिपल स्टैंड था और कांग्रेस सहित अन्य पार्टियों का भी यही प्रिंसिपल स्टैंड था शुरू में, लेकिन हम इस पर भी तैयार थे कि JPC पर केवल केंद्रित एक बहस हो, सिर्फ JPC पर, कि JPC क्यों बने या क्यों न बने। हमने पुरजोर कोशिश की कि कांग्रेस सहित सभी लोगों को इस पर एकजुट किया जाए, लेकिन अगर कांग्रेस इसके लिए तैयार नहीं है, तृणमूल कांग्रेस अगर तैयार नहीं है, तो हम क्या कर सकते हैं। तो उनका यह कहना था कि ये तीन पार्टियां, शिवसेना, भारत राष्ट्र समिति और आम आदमी पार्टी, इन्होंने तीन ने बहिष्कार करने का ऐलान किया और जारी रखने का ऐलान किया। बहिष्कार तो पहले से कर रहे थे सदन की कार्रवाई का। अब ये जो विपक्ष में दो जो धड़े बन गए हैं, इनको अगर एक पॉलिटिकल ऑब्जर्वर के तौर पे मैं देखता हूं तो निश्चित रूप से ये चुनाव वर्ष भी कह सकते हैं। 2023 में बहुत सारे विधानसभा चुनाव होने हैं, कर्नाटक जैसे महत्वपूर्ण राज्य का होना है, राजस्थान, इसके अलावा छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, नॉर्थ ईस्ट में, त्रिपुरा में तो सबसे पहले हो रहा है। तो ये जो चुनावी एक अभियान जो इस देश में शुरू हो जाएगा 2023 के कुछ, कुछ ही महीने के बाद, वो 2024 तक जारी रहेगा जब भारत की संसद का चुनाव होगा, यानी लोकसभा का चुनाव होगा। और उस दरमियान अगर अपोजिशन यूनाइट नहीं रहता किसी बड़े इशू पर, तो मैं समझता हूं कि ये बहुत बड़ी विफलता है अपोजिशन की। और इसका मतलब कि कहीं ना कहीं राजनीति के पीछे कोई राजनीति हो रही है, क्योंकि ये JPC को लेकर बहस हो या प्रेसिडेंशियल स्पीच पर जो धन्यवाद का प्रस्ताव है लोकसभा में उसके ऊपर जारी चर्चा के दौरान बहस हो, इसमें बहुत ज्यादा फर्क नहीं है। तो भी ये मन क्यों नहीं एक हो पाता अपोजिशन की डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज का, ये I think शक और सुबह की कोई बात है। ऐसा लगता है कि कुछ दलों को कुछ दलों पर भरोसा नहीं है, या कुछ दल इतने ज्यादा क्रांतिकारी या रेडिकल अपने को मानते हैं जो किसी भी तरह से पार्लियामेंट्री जो प्रोसीडिंग है उस पर अपनी शर्तों पर ही केवल आना चाहते हैं। या तीसरी बात हो सकती है कि उनका कोई इतर एजेंडा हो। हम इन तीनों के बारे में आपके ऊपर छोड़ जाते हैं कि आप इसको कैसे देख रहे हैं और क्या होना चाहिए। और दोस्तों, AajKiBaat में इस मुद्दे पर इतना ही, लेकिन दूसरा जो हमारा आज का मुद्दा है वह भी देश की सियासत शासन व्यवस्था, कानून और आम जनता के लिहाज से बहुत महत्वपूर्ण है, और वो है असम में चाइल्ड मैरिजेस को लेकर, यानी बाल विवाह जो होते हैं पूरे देश में होते हैं और दुनिया के कई देशों में होते हैं, लेकिन ऑल ऑफ सडन असम में जो सरकार है भारतीय जनता पार्टी की, उसने एक बहुत बड़ा अभियान छेड़ दिया है। I think 2 फरवरी से उन्होंने छोड़ा, छेड़ा है और इस अभियान में ये 2 फरवरी से शुरू किया है और 2 फरवरी से ही असम में जो बाल विवाह को लेकर जो इश्यूज हैं, जो मामले हैं, जो जानकारियां मिल रही हैं शासन को, प्रशासन को, उसके तहत अब तक 2441 से अधिक लोग गिरफ्तार किए गए हैं। और इसमें मजे की बात है कि ऐसे लोग हैं, उनके माता-पिता बच्चों के या बच्चे जो शादी किए, या मौलवी या काजी या पुजारी जो शादी में, शादी को अंजाम देने में शामिल रहे, यानी शादी कराने वालों में शामिल रहे। ये एक स्टेट वाइड क्रैकडाउन जिसको कहा जा रहा है। आखिर इसका आइडिया इसी समय एग्जीक्यूट करने को क्यों आया, ये तो कहानी राज्यसभा, राज्य सरकार की तरफ से आनी चाहिए कि आखिर इसके क-, क्या कारण है। कानून तो पहले से था, अब प्रशासनिक स्तर पर बताया गया है कि चूंकि इन दिनों जो बाल विवाह या जो निर्धारित उम्र शादी की है उससे कम उम्र में शादियों को लेकर जो बहुत सारे आंकड़े आए हैं, उसमें पैदाइश जो बच्चों की हो रही है उनकी संख्या से लेकर और तरह-तरह के जो आंकड़े आए हैं सरकार के पास, उसके प्रतिक्रिया स्वरूप सरकार ने, यानी उसके मद्देनजर सरकार ने ये क्रैकडाउन शुरू किया। लेकिन मेरा सवाल यह है, इस पूरी रिपोर्ट को पढ़कर मैं मानता हूं कि बाल विवाह बिल्कुल नहीं होना चाहिए। यहां पर सरकार की मंशा ठीक है, सरकार सही कह रही है कि बाल विवाह नहीं होना चाहिए। और आप जानते हैं कि बाल विवाह को लेकर एक कानून है वहां, और prohibition of child marriage act, केंद्रीय स्तर पर भी कानून बनाने की कोशिश हो रही है नए सिरे से, और एक स्टैंडिंग कमेटी में ये मामला गया हुआ है। दरअसल एक बिल पेश किया था केंद्र सरकार की तरफ से, जो केंद्रीय मंत्री हैं स्मृति ईरानी जी, लेकिन उस पर चर्चा हुई, तमाम तरह के विचार आए और अंततः उसको स्टैंडिंग कमेटी के हवाले कर दिया गया कि इस पर विचार जब आ जाए कमेटी का तब उसको कानूनी अमली जामा पहनाया जाएगा। अब सवाल इस बात का है कि ये जो कानून है, निश्चित रूप से कानून के तहत कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन जो अतीत में शादियाँ हो चुकी हैं, जिनके बाल बच्चे हैं, आखिर उनको अगर आप कार्रवाई के तहत उन, उन, उन कार्रवाई करेंगे उनके खिलाफ, तो क्या उससे उनमें क्या किस तरह के सुधार की गुंजाइश आप पाते हैं? अब पलटा तो जा नहीं सकता है। आप अतीत को आज की तारीख में बदल नहीं सकते। तो जब अतीत को आप बदल नहीं सकते तो उन लोगों की गिरफ्तारियों, उन पर कार्रवाई का क्या मतलब है? बहुत सारे समाजशास्त्री जो हैं, बहुत सारे कानूनविद जो हैं, इसको कानून का एक तरह से आ, कानून के तहत लोगों पर जो एक आपराधिक मामला बनाने की कोशिश की जा रही है, उसको वो गलत मानते हैं। अब जैसे मैंने मैं, मैंने देखा कि एक बहुत बड़े जानकार हैं कानूनी मामलों के, फैजान मुस्तफ़ा साहब, उन्होंने कहा कि child marriage के मामले में ये क्रिमिनलाइज उसको कानून को नहीं करना चाहिए। और प्रधानमंत्री देश के जो हैं नरेंद्र मोदी, उन्होंने जो नारा एक दिया है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, उस पर राज्य सरकार को, यानी मुख्यमंत्री जो राज्य के हैं, उनको उस पर अमल करना चाहिए। यानी उनका कहना है कि अगर बेटी को पढ़ाएंगे, बेटी को बचाएंगे, तो बेटियां शादी नहीं करेंगी कम उम्र में, उनके पास समझदारी होगी। तो राज्य सरकार सुधार के कार्यक्रम चलाए, शिक्षित करने का लोगों को कार्यक्रम चलाए। फैजान मुस्तफ़ा का कहने का लब्बोलुबाब ये है, और वो देश के काफ़ी बड़े जानकार माने जाते हैं कानूनी मामलों के। लेकिन अब फैजान मुस्तफ़ा की बात तो मुझे नहीं लगता कि असम सरकार ने उस, उस सुझाव को माना, लेकिन प्रधानमंत्री के सुझाव को तो मान लेना चाहिए। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, प्रधानमंत्री बशर्ते कि यह सुझाव फिर से राज्य सरकार को दें कि भाई इस मामले में क्रैकडाउन से काम नहीं चलेगा, काम चलेगा कि लोगों को समझाया जाए। कानून अपनी जगह कई होते हैं, लेकिन इसके बावजूद लोगों में समझदारी नहीं होती है, कई बार उनकी मजबूरियां होती हैं। कई जगह ऐसी हैं अपने देश में जहां अगर लड़कियों की उम्र बढ़ने लगती है तो लोग शादी ही नहीं करते हैं, और शिक्षा का अंधेरा है, अंधविश्वास का डेरा है। तो जिस देश के बड़े, काफी बड़े सुदूर हिस्से में, खासकर ग्रामीण क्षेत्रों में अशिक्षा का अंधेरा है और अंधविश्वास का डेरा है, और अंधविश्वास को लगातार बढ़ाया जा रहा है, तमाम तरह के संत महात्मा के नाम पर तरह तरह के रंगी रंग बिरंगे लोग घूम रहे हैं और अजीब अजीब बातें, जादू टोना ये सब कर रहे हैं। तो ऐसे समाज में यह भी एक समस्या है कि उम्र लड़कियों की बढ़ जाती है तो लोग जो हैं शादी नहीं करते।
ये बिल्कुल गलत है, कानून के खिलाफ है, लेकिन कानून के खिलाफ ये हो रहा है। तो इसका समाधान यह नहीं है कि लोगों को सिर्फ दंडित कर दिया जाए, गिरफ्तार कर दिया जाए, उनके खिलाफ दंड लगा दिया जाए, जिनके पास पांच हजार रुपया नहीं है उन पर एक लाख रुपए का आप दंड लगा दें। वो कहां से भरेंगे एक लाख रुपया? खेत बेचेंगे, गाय बेचेंगे, भैंस बेचेंगे, अपने बैल बेचेंगे। जिनके पास वो भी नहीं है पशु बेचने के लिए, वो क्या करेंगे? और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके पास न जो खेत है न माल मवेशी है। तो ये बहुत बड़ी सोशल प्रॉब्लम है। लेकिन मुझे लगता है कि राज्य सरकार इस सामाजिक समस्या को समझ नहीं पा रही है। वह कानून के डंडे से केवल इसको हाँक रही है, और वो भी अतीत की शादियों को, अतीत की शादियों को भी वर्तमान का मुद्दा बना रही है। मुझे लगता है ये दुर्भाग्यपूर्ण है। इस पर गंभीरतापूर्वक सोचनी चाहिए, सोचना चाहिए राज्य सरकार को। और दूसरी बात कि मेरा यह मानना है कि राज्य सरकार हो चाहे केंद्र सरकार हो, इनको कहना चाहिए विभिन्न धर्मों के, मैं किसी एक धर्म की बात नहीं करता हूं, विभिन्न विभिन्न धर्मों के जो संत महात्मा बाबा अपने को कहने वाले लोग हैं, या काजी कहने वाले लोग हैं, मुल्ला मौलवी कहने वाले लोग हैं, या फादर बिशप कहने वाले लोग हैं, कि वे लोग गांव-गांव घूम करके जो अंधविश्वास की बातें कोई करता है, कोई जादू टोने की बात करता है, उसको करना, करना बंद करे। वो कानूनी रूप से गलत है, जादू टोना की बात करना, अंधविश्वास की बात करना। वो यही जनता को जाकर समझाएं, घूम घूम कर प्रवचन दें कि शादी जो है वह किस उम्र के बीच होनी चाहिए। वो कानूनी तौर पे बाल विवाह ये अपराध है। वो ये बताएं लोगों को कि लड़का जो है 21 का नहीं हुआ तो आप शादी क्यों करेंगे, बिल्कुल नहीं करना चाहिए। इसी तरह से लड़की की भी उम्र अगर तय है तो वो भी आप बताइए कि 18 जो है लड़की हो जाए तब आप शादी कीजिए, हैं। तो ये जब तक वो नहीं बताते, मैं समझता हूं कि वो अपने धार्मिक नेता का कर्तव्य, धार्मिक नेतृत्व का जो उनका जिम्मेदारी है उसको नहीं निभा रहे हैं। तो दोस्तों, आज इन्हीं दो मुद्दों पर अपनी बात केंद्रित करके मैं चर्चा का समापन करता हूं। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।